आज देविंद्र फर्णविस मंत्रे मंदल का विस्तार हो रहा है। पर्णविस सरकार में शिवसेना के पाच कैबिनेट और पाच राजय मंत्री बनाये जाएंगे। हमने चर्चा करके ये निर्णे किया कि महाराष्ट में भारती जनता पर्टी शिवसेना फिर गडबंदन से सरकार चलाएगी। हमारे और भी कुछ मित्र हैं उनको भी उचित समय पर हम लोग इस गडबंदन में शामिल करना चाते। श्री नगर में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की चुनावती रैली पर आतंकी हमले की आशंका है। मोदी की रैली की मद्दे नजर घाती हाई अलट पर है। इस महीने की आठ तारिक को मोदी श्री नगर में चुनाव सभा को संबोधित करेंगे। घाती में सरकार बनाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताकत जोग दी है। खुद प्रधान मंत्री मोदी ने अब तक जम्मू कश्मीड में डोडा, किष्टवार और उधंपूर में रैली कर चुके हैं। हलाके पिछली दिनों घाती में हुई आतंगवादी वार्दातों को देखते हुए श्री नगर में मोदी की रैली पर भी खत्रे की आशंका है। आज प्रधान मंत्री नरेंडर मोदी आर्मी चीफ जनरल दलबीर सिंग सुहाग से मुलाकात करेंगे। सुहाग से प्रधान मंत्री देश की सरहद की सुरक्षा की खबर लेंगे। सुहाग मोदी को सरहद खास कर पाक से लगी सीमाओं के ताजा हालात बया करेंगे। आज ही देश के नए रक्षा मंत्री मनुहर परिकर लोकसभा में बोलेंगे। जालंधर के दिवे जोती जागरती संस्थान नूर महल के प्रमुक आशुतोष महराज की समाधी या मौत के मामली में पंजाब और हर्याना हाई कोट में अपील दायर की गई है ये अपील पंजाब और हर्याना हाई कोट के उस फैसले के खिलाफ दायर किया गया है जिसमें कोट ने आशुतोष महराज को क्लिनिकल डेड मानते हुए 15 दिनों के अंदर अंतिम संसकार करने का आदेश दिया है अब दिव्य जोती संस्थान हाई कोट के इस फैसले के खिलाफ हाई कोट के ही डबल बिंच में अपील दायर की है जिसके सुनवाई आज हो सकती है पंजाब के गुरदासपूर में एक चिकितसा शिवर में साच लोगों की आँखों की रोश्णी चली गई ये शिवर एक समाज सेवी संस्थाने आयोजित किया था रोश्णी कोने वालों में सोलर लोग अम्रिससर और बाकी गुरदासपूर के रहने वाले हैं मामले के जाच के लिए सिविल सर्जन को आदेश दे दिये गए हैं मामले की रिपोर्ट सोमवार तक मांगी गई है मोदी लहर रोकने के लिए दिल्ली में समाजवादी पार्टी के सुप्रीमों मुलायम सिंग यादव के घर तीसरी ताक्तों का लगा जमघट इस बैठक में नितीश कुमार लालू प्रसादी यादव के अलावा शरदी यादव जैसे नेताओं ने शिर्कत की बैठक का आजेंड़ा था एक जुट होकर मोदी शाह की जोड़ी को कड़ी टक कर देना बैठक में तीनों दलों को मिला कर एक दल या एक महागडबंधन बनाने की संभावनों परमाथा पच्ची हुई विले की प्रक्रिया पर बाच्चीत के लिए मुलायम सिंग को अधिकरित किया गया है इसी दिसंबर में मुलायम नितीश लालू का महागडबंधन देश व्यापी प्रदर्शन करेगा अपनी कत्नी और करनी को लेकर विवादों में रहने वाले आम आदमी पाटी के चेहरा और संयोजक अरविन केजरिवाल फिर विवादों में घिर गए हैं इस बार उन पर उंगली उठी है बिजनस क्लास में हवाई यात्रा पर दरसल केजरिवाल अपनी पाटी के लिए चंदा मांगने विदेख्ष रवाना हुए है आम आदमी के लिए सादगी, सच्चाई और इमानदारी की दोहाई देने वाले केजरिवाल का बिजनस क्लास में सफर करना लोगों को खटक रहा है वो भी तब जब वो पाटी का ख़जाना खाली कहकर चुनाव के लिए चंदा मांगने जा रहे हैं अलंकि पाटी ने इसका बचाव किया है पाटी की तरब से कहा गया है कि टिकट आयोजुकों की ओर से दिया गया था इसमें पाटी के फंड का इस्तमाल नहीं किया गया है इसलिए इसमें कुछ भी गलत नहीं है दिल्ले में सिंगासिन की लडाई में बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत जोंग दी है बीजेपी की दिल्ली इकाई अब ग्रिहनियों को भी पार्टी से जोड़ेगी पार्टी ने महिला सेल को इसकाम में लगाया है दिल्ले के सभी जिलों से कम से कम 10,000 गिरिणियों को सदस्य बनाने का लक्ष निर्धारिक किया गया है साथी पाटी ने अलपसंख्यक सेल को भी कम से कम एक लाख मुस्लिम सदस्य बनाने का जिम्मा सौप दिया है दिल्ले विधान सभा चुनाव नजदीक आते ही भाजपा ने अपनी कमर कसली है जिसके चलते भाजपा ने पुर्वानचली वोट बैंक में सीधे सेंद लगाने के लिए बियार के सांसत के साथ इलाके की सांसद मिनाक्षी लेखी के साथ दिल्ली प्रदेश्ट अध्यक्ष ने जन सभाकर भाजपा का जम कर गुणगान किया और आम आदमी पार्टी को भगोड़ा करार दिया दिल्ली में भले ही चुनाब की तारिखों का एलान नहीं हुआ है लेकिन बीजेपी परचार में कोई कोर कसर नहीं छोड़ना चाहती राजारी गार्डन में गुजरात से सांसद दीप सिंग राठोर ने रैली की और आम आदमी पार्टी के नेतार विन केजरिवाल पर जम कर हला बोला राटोर ने अरोप लगाया कि केजरिवाल ने दिल्ली से गद्दारी की है पार्टी साथी साथ पुर्वांचली वोट बैंक को भी साधने में लगी है बिहार के सांसदों के साथ मिनाक्षी लेखी ने परचार की कमान ठाम रखी है मालवी नेगर की रैली में दिल्ली इकाय के चीप सतीर शुपाधियाय ने बिहार के सांसदों के साथ जनता से वोट की अपील की वहें कस्तूर्वा नगर की रैली में लोगों को निराशी लोटना पड़ा जब बीजेपी नेताय मिनाक्षी लेखी नहीं पहुँचवाई विदान्सपा चुनाओ की मद्य नजर बीजेपी के आला नेताओं का एक पैर जम्मू कश्मीर में है तो दूसरा जहार खण में चुना परचार के लिए बीजेपी के मुख्या अमेट शाह राजी के नस्दीक सिल्ली पहुँचे आजसु प्रत्याश्तीत सुदेश महतो इस सीट से चुनाव लाट रहे हैं इस मौके पर अमेट शाह ने बीजेपी को फूर्ण बहुमत से विज़ई बनाने की अपील की कौंगरेस पाधियक्ष राहूल गांधी अमेटी से अपने दो दिनों के दोरे से लोटने के करम मेल लखनों मेरुके यहां राहूल ने इंद्रा गांधी आई हस्पिटल के एक जलसे मिश्रकत की राहूल ने इस्पताल में बहतर सुविधा और इलाज के लिए यहां स्टाफ और कर्मचारियों के तारिफ की मेरट के गाउं में एक अंजान लड़के का शाओ पेड़ पर लड़का मिलने से संसनी फैल गई शब को देखने के लिए लोगों की भीर लग गई गाउवालों की सुचना पर पुलिस ने शब को उतार कर पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया और मामले की च्छानबीन शुरू कर दी हाला कि अभी तक युवक की शिराख से नहीं हो पाई है पश्य मंगाल के वर्दमान में एक अधेर उम्र के शक्स ने पेड़ से लटक कर खुद कुशी कर ली परिवारवानों के मुदाबे कि ये शक्स मनरेगा में मजदूर था और वक्त पर पैसा नहीं मिलने की बज़े से उसकी माली हालत खस था थी जिस से तंग आकर उसने आत्म हत्या कली पुलिस मामले की परदाल कर रही है प्रेटर नोड़ा के सूरजपूर के एक मंदिर में चोरों ने दान पात्र ही उड़ा दिया बीती रात तीन चोरों ने घटना को अंजाम दिया तीनों चोर रात के अंधेरे में बड़ी सफाई से मंदिर के दान पात्र का ताला तोड़कर लाखर रुपयों को लेकर फरार हो गए चोरों की सारी करतूत मंदिर में लगे सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई पुलिस अब तीनों की तलाश में है गाजयवाद से पुलिस ने एक ठक को दबोचा है लोगों को सरकारी नौकरी दिलाने का लाज़च दे कर इन जनाब ने ना जाने कितने लोगों को चूना लगाया नेताजी इंदरापुरम इलाके में कई लोगों को नौर्धन रेलवे में टिकेट कलेक्टर की नौकरी दिलाने के नाम पर लाखर रुपे एड़ चुके हैं लोगों को जहासे में लेने के लिए ठग ने फर्जी विजिटिंग कार्ड भी बना रखे थे यही नहीं इसने लोगों को फर्जी कॉल लेटर और टीसी की वर्दी देकर स्टेशनों पर तैनात तक करवा दिया अभी तक ये चौधा लोगों से लाखों रोपे ठक चुका है दिल्ली के मयूर विहार इलाके में बाइक सवार बदमाशों ने एक महिला के गले से सोने की चेंज भटने की कोशिश की लेकिन उनकी कोशिश सफल नहीं हो पाई और उनकी बाइक एक खंबे से जाठकराई इस हाथसे में बाईक पर सवार एक बदमाश की मौत हो गई, जबकि दो गंभी रूप से खायल हो गई, दोनों अस्पताल में भरती हैं डिल्ली के IP Extension इलाके के एक स्कूल में चोटी नहीं बनाने पर एक टीचर ने बच्ची की बेरहमी से पिटाई की और जब माबाब ने इसकी शिकायद स्कूल प्रशासन से की, तोल्टे स्कूल प्रशासन ने बच्ची को ही स्कूल से निकाल दिया स्कूल प्रशासन का कहना है कि बच्ची के माता-पिता आए दिन टीचरों से बदतमीजी करते हैं मामला इतना बढ़ गया है कि All India Parents Association ने उपराजपाल को चिठी लिखी है हर्याना के भिवानी में एक नावालिग ने एक आश्रम की साध्वी पर समलेंगे ग्विवाह करने और आप्राकृतिक योनाचार करने का आरोप लगाया है लेकिन साध्वी ने सभी आरोपों को बेबुनियाद एवं जूटा बताया है एसपी ने मामले की घंबीरता को देखते हुए S.I.T. का गठन कर दिया है और जाँच का जिम्मा भिवानी पुलिस उपदीक्षक अमित भढ़िया को सौब दिया है बाबरी मस्जिद के मुद्दई हाशम अंसारी ने एक और नया एलान किया है क्या वो हिंदू संगठोनों के साथ मिलकर मंदिर मस्जिद विवात सोलजाने के लिए प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी से मुलाकात करेंगी इससे पहले हाशम अंसारी ने बाबरी मस्जिद मुकदमे की पैरवी ना करने और राम डला को आजाद करने के अपने ऐलान पर खासी वाहवाही दूटी थी हाशम हनवानगडी के महंद और अखाड़ा परिशत के अध्यक्ष ज्यानदास और अयोध्या के हिंदूओं के साथ मिलकर मंदिर मस्जिद विवात को सुलजाने के लिए हर मुमकिन पुशिश करेंगे मैं बोधी से बात करूँगा बान ज्यानदास के साथ भारती रेल भगवान भरोसे चल रही है और ट्रेनों में होने वाली दुरगटनाय को अब आम बात हो गई है ताजा मामला दून एक्सप्रेस का है जिसके एक स्लिपर कोच के टॉयलेट में मुगल सराय के पास चंदोली स्टेशर पर अचारक आग लग गई और यात्रियों में हलकम बच गया लेकिन वक्त रहते इस आग पर कावु पालिया गया और यह ट्रेन बनी ट्रेन बनने से बाल बाल बच गई उत्तरपदेश के हात रस में बीती शाम एक नमकीन बनाने की फैक्टरी में भैंकर आग लग गई आग उस वक्त लगी जब फैक्टरी में काम बंद हो चुका था मजदूर जा चुके थे दमकल की आधा दर्जन गाडियों ने करीब तेड़ घंटे की कड़ी मशक्त के बाद आग पर कावु पाया आशंका है कि आग बिज़्री के शौट सर्कृट से लगी है बिलासपूर में नस्बंती कैंप में हुई मौद पर गरफतार हुए डॉक्टर आरके गुपता को जमानत मिल गई है पिछले महिने एक नस्बंती कैंप में 14 मैनाओं की मौद हो गई थी और 100 से जादा घायल हुई थी इस संसनी के इस धटना के बाद प्रशासन ने कारवाई करते हुए सर्जन डॉक्टर आरके गुपता को बरखास्त कर दिया था बाद में इस मामले में उनकी गरफतारी भी हुई थी जैपूर के एक नीजी समाहरों में हाथी पोलो खेलने को लेकर हंगामा खड़ा हो गया एनिमल प्रोटेक्शन से जुड़े एंजियो की लोगों ने रात में हाथी पोलो खेलने को जानवरों पर अत्याचार बताते हुए इस बंद करवा दिया और मुकदमा भी दर्ज करवाया मौके पर पहुंची पोलिस ने आयोजकों के खिलाफ मामला दर्ज कर पूछताच शुरू कर दी आयोजकों का कहना है कि इसके लिए उन्होंने रामबाग पोलो कलब से इजाज़त दी थी दिल्ली के अब तक के सबसे बड़े फ्लाइवर प्रोजेक्ट में से एक बारापुला एलिवेटेड रोड अब पूर्वी दिल्ली को सीधे आईजियाई एरपोर्ट से जोड़ेगा दिल्ली के उपराजपाल नजीव जंग ने एक हाई लेवल मीटिंग में दिल्ली की इस सड़क को पूर्वी दिल्ली के मयूर विहार के साथ ही दक्षनी दिल्ली में धोला कुआ तक ले जाने को कहा है प्लान के मुताबिक सब कुछ चला तो अगले तीन साल में साढ़े चार किलोमेटर का ये एलिविटेड रूल 15 किलोमेटर लंबा होगा अगले साल 14 फरवरी से ऑस्टेलिया निजलेंड में होने वाले विश्व कप के लिए माही की सेना का चुनाव हो गया है खास बात ये है कि कप्तान महेंदर सिंग्धोनी की पसंद का पूरा ख्याल रखा गया है औस्ट्रेलिया गई टेस्ट टीम के सदस्ते हैं इने भी विश्व कप संभावितों में रखा गया है स्पीनर अक्षर पटेल भी कप्तान की पसंद है कुल मिला कर देखा जाये तो चेन करता प्रयोग से बचे हैं और माही की मन पसंद की फौज तैयार की है नैचेहरों में कुल्दी पियादव और केदार जाधव पर सेलेक्टरों ने भरोसा जताया है विश्व कप के 30 संभावितों में पुराने 5 धुरंधरों में से किसी को जगा नहीं मिली है यहें विरेंदर सहवाग, हर्भजन सिंग, जहीर खान, गौतम गंभीर और युगराज सिंग और तलब है कि यूई पिछले विश्व कप के हीरो रहे थे बच्जी के टीम में नहीं लिये जाने पर उनके कोश ने भी हैरानी जाहिर की है अमेरिका के दुश्मन नंबर एक अलकाइदा ने अमिर्की सरकार को रडार पर ले लिया है अलकाइदा ने नया वीडियो जारी कर धमकी दी है कि अगर सरकार उसकी मांगे पूरी नहीं करती है तो वो अमिर्की बंधक को तीन दिन के अंदर मौत के घाट उतार देगा आईएस आईएस से परिशान अमिर्का के लिए अलकाइदा ने भी मुश्किलें बढ़ा दी है लगवग तीन मिनट की इस वीडियो में 33 साल के बंधक लियूग सौमर्स को किसी अंजान जगा पर आईएस आईएस बंधकों की ही तरह दिखाया गया है लिव के एक अमिर्की पत्रकार हैं जिने आतंक्यों ने यमन की राजधनी सतना से सितंबर 2013 में अगवा कर लिया था रक्षनी पोलेंड में एक दो साल का बच्चा माइनस साथ डिगरी तापमान में बेहुशी की हालत में मिला बच्चे के तन पर कपड़ा नामात्र का था जमा देने वाले सर्द रात में बच्चे को जिन्दा देखकर डॉक्टर भी हैरान है शायद इसे ही कहा जाता है जाको राखे साईयां मार सके ना कोई बच्चे का नाम एडम रखा गया है अभी एडम को रखाओ अस्पताल में कोमा में है साथ अफ्रिका अपने नेतार निलसन मंडेला को उनकी पुनितिती पर याद कर रहा है अपने मदीबा को पूरी शद्धांजली अरपित कर रहा है जोहनेस बर्ग में हजारों समर्थकों ने मंडेला फॉंडिशन पर गटा होकर मदीबा के लिए अपने मन की बातें लिखी